एलो दोस्तों, दी इंकेड़ोल दुनिया में आप सब इका स्वाकत है दोस्तों, बताए जा रहा है कि भारत के दिगजनेताओं अलगबग 40 सिन्यर जन्नलिस्ट लोगे फोन टैप किये जा रहे हैं इस फोन टैपिंग के पीछे दुनिया के सबसे ताकदवर हैकिंस अप पर पिगासस का नाम सामने आ रहा है यहाँ पर बता दें कि साल 2019 में जब भारत समय दुनिया भर के 100 से अधिक पत्रकारों और सामाजिक कार्यकरताओं के वाटसअप एकाउंट की जासुसी हुई थी जासुसी की दुनिया में पिगासस का बड़ा नाम है दरसल पिगासस एक तरह का सब्टवर है जो चुक्के से किसी भी डिवाइस की जासुसी कर सकता है पिगासस से स्पाइवर यूजर्स की जानकारी के बिना उनके फोन में मौझूद रहते हैं और उनके फोन में मौझू गोपने जानकारी को हैकर्स तक आसानी से पहुचाते हैं आपको फोन में स्पाइवर है या नहीं इसका पता लगाना बहुत ही मुश्किल है आपको पता दें कि साल 2019 में पेगासस के जरिये ही भारत समय दुनिया के करीब 14 पत्रकारों और समाजिक कार्यकर्ताओं की जासुसी हुई थी इसके अलावा Amazon के CEO जैब Bezos का WhatsApp भी इसी सब्सक्राइवर से हैक हुआ था इसराइल के NSO ग्रूप Cyber Technology ने इस स्पाइवर क्ता जासुसी वाले सब्सक्राइवर को डबलब किया था Pegasus सब्सक्राइवर यूजर की इजाज़त और जानकरी के बिनाही फोन में इस्टल हो सकता है एक बार फोन में इस्टल हो जाने के बाद इसे आसानी से हटाया नहीं जा सकता है Pegasus किसी भी phone में सिर्फ एक missed call के जरिये ही install हो सकता है यह phone में मौजूद end-to-end encrypted message को भी पर सकता है आसान भासा में बोले तो यह WhatsApp और Telegram जैसे एप से भेजेगे personal message को भी पर सकता है इसका मतलब यह हुआ कि WhatsApp और Telegram जैसे एप भी सुरक्षित नहीं है Pegasus software आपकी नीजी जानकारियों पर बारिकी से नजर रख सकता है हैरान करने वाली बात यह है कि phone में इस software के कोई icon नहीं आता जिसके जरिये आप इसकी पहचान कर सकते हैं यह software पास्टवर, contact list, message, microphone, camera और विविन्वा messaging apps की calling के feature पर पल-पल नजर रखने में माहीर है एकनोमिक टाइम में छपी एक रिपोर्ट के मुताविक पेगासस software की कीमत साथ से आट मिलन डॉलर है यानकी 56 करण चपन लाग 40 हजार रुपे है इस कीमत में पेगासस software का एक साल के लिए license मिलता है एक license पर आप एक साल में 500 phone का निगरानी रख सकते हैं पेगासस software यूजर्स की पर्मिशन के बीना ही उसके phone को on-up करने के अलावा format भी मार सकता है जनवरी 2020 में दगार चेन ने एक रिपोर्ट में कहा था कि 8 नवेंबर 2018 को जेब बेजस को एक WhatsApp मेसेज बेज कर उनके phone को hack किया गया था जेब बेजस का WhatsApp एकाउंट hack होने के पीछे भी पेगासस software का ही नाम सामने आया था इस पेगासस software का इस्तिमाद मध्यप्रदिस के चर्चित हौनी ट्रेपिंग कार्ण में भी हुआ था Citizen Lab के एक रिपोर्ट के मुदाबिक सरकारी एजनसियां पेगासस जेसे स्पाइवर के जरिये उन यूजर्स की जासुसी करते हैं जिससे सरकार को खत्रा होता है रिपोर्ट में आगे कहा गया है कि इस software को राजनितिक इरादों के लिए भी इस्तिमाल के जाता है वीडियो कैसा लगा कॉमेंट बॉक्स में जरू बदाएगा अगर अच्छा लगा तो एक लाइक और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और इसी तरका इंट्रेस्टिंग बात जानना अगर आपको पसंद है तो मरजना सस्ट्राइब का नमस भूलेगा वीडियो ने तक दिखने कि दिए धन्या बात